Hello students, welcome to you at Easy English Solution and easy way of learning. इस वीडियो में हम लोग a tiger in the zoo जो सीबीएसई class 10 का पोएम है, इस पोएम में यूज किए गए इम्पोर्टेंट फिगर्स ऑफ स्पीच यानी पोएटिक डिवाइसेस को हम लोग समझेंगे कि इस पोएम में कहाँ पर कौन-कौन से डिवाइसेज यूज्ड हैं। इससे पहले जितने भी पोएम्स हैं उन सब का वीडियो हमने बना दिया है, तो आप जाकर चैनल पेज से सर्च मारकर देख सकते हैं उसको। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका जो डिवाइस है इमेजरी। इमेजरी एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको, जिसके माध्यम से जो पोएट होते हैं वो इमेज क्रिएट करने का प्रयास करते हैं। मतलब आप पढ़िएगा इसका डिस्क्रिप्शन तो पता चलेगा कि कोई ऐसा आपके मन में इमेजिनेशन उभर रहा है जिससे कोई चीज़ लग रहा है कि आप देख रहे हैं, विजुअलाइज कर रहे हैं। तो ऐसा फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए इमेजरी डिवाइस का यूज होता है। जैसे कि यहाँ पर इस पोएट्री के अंदर में ये सारे जो वर्ड्स आप देख रहे हैं, जैसे vivid stripes, lurking in the shadow, sliding through long grass, snarling around the houses, terrorising the village, ये सारे जो वर्ड्स हैं, या stalking the length of his cage, ignoring visitors, stars with his brilliant eyes, at brilliant stars, ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं कहीं ना कहीं एक डिस्क्रिप्शन क्रिएट कर रहे हैं जिनके माध्यम से ये पता चल रहा है कि ऐसा सॉरी ऐसा दृश्य होगा, मतलब एक विजुअलाइजेशन, एक इमेज क्रिएट हो रहा है। तो इसलिए ये सारे जो है इमेजरी डिवाइसेस का इन लाइंस में यूज किया गया है। नेक्स्ट देखिए जो डिवाइस है सिंबोलिज्म। सिंबोलिज्म जो डिवाइस है यहाँ इस पोएट्री के अंदर सिंबोलिज्म होता क्या, सबसे पहले जानेंगे कि सिंबोलिज्म वर्ड दूसरा रहेगा, मतलब वर्ड का मीनिंग अगर लिटरल मीनिंग फाइंड करें तो मीनिंग कुछ और रहेगा, लेकिन वहाँ कुछ और सेंस को डिनोट करेगा, सिंबलाइज करेगा। तो इस तरह से जहाँ भी पोएट्स यूज करते किसी वर्ड को स्पेसिफिक, तो समझिए कि वहाँ सिंबोलिज्म डिवाइस का यूज किया गया है। जैसे ये जो पोएट है, poetess Leslie Norris, Leslie Norris ने यहाँ पर जो ये वर्ड यूज किया केज एंड स्काई, तो cage and sky, cage symbolises the captivity of the tiger by human. यहाँ पर केज यानी जो पिंजरा है वो captivity of the tiger by human, यानी ह्यूमन के द्वारा, मनुष्य के द्वारा tiger का जो कैप्टिविटी है, जो इसका अट्रैक्शन, इसको सिंबलाइज किया गया है। और जो स्काई है on the other hand symbolises the freedom that caged tiger longs for. यानी स्काई का मतलब क्या है, स्काई आकाश, लेकिन यहाँ पर स्काई जो है फ्रीडम को सिंबलाइज कर रहा है, आज़ादी को सिंबलाइज कर रहा है, जिस आज़ादी के लिए tiger लॉन्ग कर रहा है, मतलब वो बेचैन है। यहाँ by symbolizing cage and sky Norris shows the helplessness of the tiger. यहाँ लेस्ली नॉरिस ने केज और स्काई के माध्यम से जो tiger का हेल्पलेसनेस है, यानी उसकी जो असहायपन है, उस चीज़ को एक्सप्रेस कर रही है, व्यक्त कर रही है। नेक्स्ट जो डिवाइस इस पोएटिस पोएट में पोएट ने यूज किया है, पोएटिस ने, ये इस पोएट्री के अंदर oxymoron, use of two consecutive words that have contradictory meanings. यहाँ क्या होता है कि दो कंजिक्यूटिव वर्ड्स यूज किया जाता है, मतलब एक के बाद एक लाइन के अंदर, जिसका जो है कंट्राडिक्टरी मीनिंग होता है, मतलब एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट मीनिंग रहेगा। जैसे यहाँ पर the poet uses the phrase quiet rage, देखिए बिल्कुल कंट्रास्टिंग है। जैसे यहाँ क्विएट, क्विएट का मतलब होता है चुप और रेज का मतलब होता है क्रोध। क्रोध में आदमी क्या करता है, बिल्कुल चुप नहीं रहता है, हल्ला मचाता है। तो दोनों का मीनिंग जो है ना बिल्कुल कंट्रास्टिंग है, यहाँ पर अंतर्भेद वाला है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ऑक्सीमेरॉन डिवाइस का यूज किया गया पोएटिस के द्वारा। अब देखिए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ देखिए meaning making it means silent, यानी क्वेट का मतलब है साइलेंट और रेज का मतलब है एंगर, दोनों कंट्रास्टिंग है। अब देखिए यहाँ जो नेक्स्ट डिवाइस यूज है पर्सनिफिकेशन। पर्सनिफिकेशन एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें किसी इनएनिमेट ऑब्जेक्ट यानी नॉन लिविंग थिंग को पर्सनिफाई किया जाता है, उसके अंदर ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स को एट्रीब्यूट किया जाता है, डाला जाता है। तो यहाँ पर या तो नॉन लिविंग थिंग भी हो सकता है, या कोई एनिमल हो सकता है, या कोई प्लांट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, मतलब ह्यूमन से डिफरेंट रहेगा और उसके अंदर ह्यूमन का कैरेक्टरिस्टिक्स जो है एट्रीब्यूटेड रहेगा, तो वही पर्सनिफिकेशन होता है। The tiger is referred to with use of the pronoun he, imply that he can feel like humans. Tiger को यहाँ पर ही वर्ड से एक्सप्रेस किया गया है। तो इस ये क्या है, एक ऐसा प्रोनाउन है, this is used only for person, और यहाँ पर ऐसा लगता है कि tiger फील करता है ह्यूमन बीइंग की तरह, तो यहाँ पर that is feeling helpless. Tiger क्या हेल्पलेस, असहाय महसूस कर रहा है, at being imprisoned and wanting to be free. कैद होने के चलते वो क्या कर रहा है, फ्री, फ्री महसूस करना चाहता है और असहाय महसूस कर रहा है कैद होने के चलते, और होना चाहता है वो फ्री। तो इस प्रकार से उसको पर्सनिफाई किया गया। पर्सनिफिकेशन डिवाइस का यहाँ पर यूज है, यानी tiger को पर्सनिफाई किया गया, उसके अंदर ह्यूमन लाइक क्वालिटीज़ को जो है डाला गया है। तो इस प्रकार से पर्सनिफिकेशन डिवाइस। देखिए अगला जो है एलिट्रेशन।
Repetition of initial consonant sounds in the same line. यहाँ क्या होता है कि एक लाइन के अंदर ही कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन होता है, उसी को बोलते हैं एलिट्रेशन। जैसे यहाँ देखिए जो लाइन दिया हुआ है, ये लाइन है should be lurking in shadow, यहाँ एस और एस दोनों साउंड का रिपीटेशन हुआ सेम लाइन के अंदर, इसलिए ये एलिट्रेशन डिवाइस हो गया। प्लम्प डियर पास, ये जो लाइन है पी एंड पी दोनों ये जो वर्ड्स हैं यानी कॉन्सोनेंट साउंड, तो यहाँ इनका रिपीटेशन सेम लाइन के अंदर हुआ। इस प्रकार यहाँ पर भी एलिट्रेशन डिवाइस का यूज किया गया है। और यहाँ देखिए metaphor device, metaphor is a literary device use to make a comparison without using the words like और एज। इस डिवाइस में क्या होता है, कंपैरिजन होता है, तुलना होता है। सिमली डिवाइस में भी कंपैरिजन होता है, लेकिन इसके अंदर कंपैरिजन इनडायरेक्ट होता है। अब इसमें होता क्या है कि लाइक और एज लाइक या एज इस तरह के वर्ड्स का यूज नहीं किया जाता है, यानी कोई कंपैरेटिव वर्ड नहीं दिखेगा, कंपैरिजन रहेगा इसके अंदर इनडायरेक्ट। जैसे on pads of velvet quiet, यहाँ पर मेटाफोर डिवाइस का यूज है। This phrase compares the paws of the tiger to velvet because of the quality of softness of velvet. यहाँ जो बाघ के पंजे हैं उसको कंपेयर किया गया है वेलवेट से, और इनडायरेक्ट कंपैरिजन यहाँ के, यहाँ इस लाइन के अंदर या किसी भी तरह का यहाँ पर ये एज लाइक एज लाइक ये वर्ड्स नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्योंकि उसको कंपेयर इसलिए किया गया क्योंकि सॉफ्टनेस होता है tiger के पास के अंदर, जो कि सेम क्वालिटी को डिनोट करता है लाइक वेलवेट, और इस प्रकार से यहाँ मेटाफोर डिवाइस का यूज है। अब देखिए नेक्स्ट जो डिवाइस इस पोएट्री के अंदर यूज है, repetition device. Repetition of words phrase in the same line. इसमें होता है क्या, एक ही वर्ड को रिपीट किया जाता है सेम लाइन में या एक फ्रेज को। जैसे the word, यहाँ पे देखिए words stark, quiet and brilliant, ये रिपीट किया गया है पूरे के पूरे पोएम के अंदर। इस प्रकार रिपीटेशन डिवाइस है। तो अब देखिए यहाँ पर इंजैम्बमेंट, इंजैम्बमेंट क्या होता है, कोई भी सेंटेंस कंटिन्यू रहता है नेक्स्ट लाइन, मतलब किसी पोएम का जो स्टांजा है चार लाइन का या उससे कम ज़्यादा जितने भी लाइन का स्टांजा हो, तो स्टांजा के अंत में देखते होंगे कि पोएम के अंत में जैसे एक ऐसे आ, कोमा दिया गया या उसके बाद जो है दो कोमा दिया रहता है, ऐसे एक दो, ठीक है, या कहीं फुल स्टॉप, मतलब कि कहीं ना कहीं एपोस्ट्रोफी का यूज किया रहता है, सेमी कोलन, कलन, ठीक है, या कोमा, इस तरह का। लेकिन बिना किसी तरह का, बिना किसी तरह का पंक्चुएशन मार्क्स का यूज किए हुए, पंक्चुएट किया नहीं रहेगा और ऐसे ही मतलब स्टांजा का जो लाइन कंटिन्यू रहेगा, तो ऐसे में इंजैम्बमेंट डिवाइस कहा जा सकता है कि यूज किया रहता है। तो इस पोएट्री के अंदर भी सेम सिचुएशन है। यहाँ देखिए मेटोनिम है, the poetic device consists of substitution of name of an attribute or adjunct for that of the thing meant. यहाँ पे क्या होता है कि एक ऐसा डिवाइस है जिसके अंदर वो किसी वर्ड का सब्सटीट्यूट के रूप में दूसरा वर्ड को जो है यूज किया रहता है। जैसे यहाँ मेटोनिम जो है सेकंड लाइन के अंदर है फोर्थ स्टांजा का। यहाँ स्ट्रेंथ जो वर्ड है, जो पोएटिस्ट ने यूज किया है वर्ड स्ट्रेंथ, और ये mean the body of the tiger, tiger के बॉडी को ये एट्रीब्यूट कर रहा है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर मेटोनिम का यूज किया गया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस पोएट्री के अंदर, जिस पोएट्री का नाम है a tiger in the zoo, इसके अंदर यूज किए गए सारे डिवाइसेस को आप समझ चुके हैं। और नेक्स्ट पोएट्री के लिए या नेक्स्ट अन्य चैप्टर या इस तरह के कंसर्न वीडियोज़ के लिए देखते रहें ईजिली English Solution. इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।